या देवी सर्वभूतेषु शक्तिरूपेण संस्थिता, नमस्तस्यै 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 नमो नमः। जय माता दी। नमस्कार, आप सभी का मेरे चैनल में एक बार फिर से स्वागत है। 2023 में मल मास यानी अधिक मास पड़ने के कारण इस साल शारदीय navratri kab se shuru ho rha hai, कब से शुरू है, शारदीय नवरात्रि का महत्व क्या है, कलश स्थापना का शुभ मुहूर्त और पूजा विधि क्या है। नवरात्रि साल में दो बार आती है। पहला नवरात्रि चैत माह में आती है और दूसरी शारदीय नवरात्रि अक्टूबर महीने में, या जिसे हम हिंदी में आश्विन महीना कहते हैं, उस समय शारदीय नवरात्रि का पर्व बहुत धूमधाम से मनाया जाता है। वैसे तो हिंदू धर्म में सभी पर्वों का अपना अलग-अलग महत्व है, लेकिन नवरात्रि को बहुत ही खास माना गया है। तभी तो भक्तों को माँ दुर्गा की पूजा अर्चना और व्रत करने का काफ़ी इंतजार रहता है। ऐसे में नवरात्रि समय कलश स्थापना, शुभ मुहूर्त और नौ दिन की पूजा विधि, नवरात्रि के महत्व के बारे में विस्तार से जानकारी प्रस्तुत करेंगे। शारदीय नवरात्रि में माँ दुर्गा के नौ रूपों की विशेष उपासना करके भक्तों पर उनकी कृपा सदैव बनी रहे, साथ ही घर में सुख समृद्धि और धन की कमी ना हो, इसके लिए हम विशेष पूजा अर्चना किया जाता है। शारदीय नवरात्रि शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा तिथि 14 अक्टूबर रात ग्यारह बजकर पच्चीस मिनट से शुरू हो रहा है। शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा तिथि समाप्त 16 अक्टूबर सुबह एक बजकर तेरह मिनट पर होगा। इस साल शारदीय नवरात्रि में 15 अक्टूबर से शुरू होंगे। इस दौरान देवी दुर्गा के नौ रूपों की आराधना की जाती है। इस साल नवरात्रि 15 अक्टूबर से शुरू होकर 24 अक्टूबर को दशहरा तक चलेगा। हिंदू धर्म में नवरात्रि का बहुत ही बड़ा महत्व होता है। आश्विन माह के शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा तिथि को नवरात्रि आरंभ होता है और दसवीं तिथि को समाप्त होता है। अब जानते हैं नवरात्रि नौ दिन कौन-कौन से तारीख को है और किसकी पूजा होती है। पहला दिन 15 अक्टूबर 2023 माँ शैलपुत्री की पूजा होती है। दूसरा दिन 16 अक्टूबर 2023 माँ ब्रह्मचारिणी की पूजा होती है। तीसरा दिन 17 अक्टूबर 2023 माँ चंद्रघंटा की पूजा होती है। चौथा दिन 18 अक्टूबर 2023 माँ कुष्मांडा की पूजा होगी। पांचवा दिन 19 अक्टूबर 2023 माँ स्कंद माता की पूजा होगी। नवरात्रि के छठे दिन 20 अक्टूबर 2023 को माँ कात्यायनी की पूजा होगी। नवरात्रि के सातवें दिन 21 अक्टूबर 2023 माँ काली रात्रि की पूजा होगी। नवरात्रि के आठवें दिन 22 अक्टूबर 2023 माँ सिद्धिदात्री की पूजा होगी। नवरात्रि के नौवें दिन यानी 23 अक्टूबर 2023 माँ महागौरी की पूजा होगी। विजयदशमी नवरात्रि के दसवें दिन होती है, यानी विजयदशमी 24 अक्टूबर 2023 को है। कलश स्थापना का शुभ मुहूर्त है 15 अक्टूबर 2023 को सुबह ग्यारह बजकर चौवालीस मिनट से लेकर बारह बजकर तीस मिनट तक रहेगा। शारदीय नवरात्रि का बहुत ही बड़ा महत्व है। शारदीय नवरात्रि हिंदू धर्म में विशेषतः ज़्यादा महत्व है। ऐसा माना जाता है कि इन दिनों में जिस घर में माँ की आराधना की जाती है, माँ की अखंड ज्योत जलाई जाती है, उस घर में माँ की कृपा दृष्टि हमेशा बनी रहती है। घर का वातावरण शुद्ध होता है, साथ ही घर में धन्य धान्य की कमी नहीं होती। भक्तगण अब जानेंगे नवरात्रि क्यों मनाई जाती है। धर्म ग्रंथों में वर्णित कथाओं के अनुसार शक्ति की अधिष्ठाता देवी दुर्गा ने महिषासुर का वध करके आसुरी शक्तियों का विनाश किया था और सत्कर्मों की प्रेरणा की रक्षा की थी। जिस समय माँ दुर्गा ने महिषासुर पर आक्रमण कर उसने नौ दिनों तक युद्ध किया और दसवें दिन उसका वध किया, वह समय आश्विन मास का था। इसलिए आश्विन महीने का यह नौ दिन शक्ति की आराधना के लिए समर्पित कर दिया गया। आश्विन मास में शरद ऋतु का भी प्रारंभ होता है, इसलिए इसे शारदीय नवरात्रि कहा जाता है। शारदीय नवरात्रि के दसवें दिन को विजयदशमी के रूप में मनाया जाता है। नवरात्रि मनाए जाने के पीछे कई कथाएं प्रचलित हैं। नवरात्रि का इतिहास भी बहुत पुराना है। दूसरी कथा के अनुसार भगवान श्री राम जी ने बुराइयों से युक्त रावण का वध कर अच्छाइयों का विनाश होने से बचाया था। उस उद्देश्य की प्राप्ति के लिए नारद ने श्री राम से नवरात्रि व्रत का अनुष्ठान करने का अनुरोध किया था। तब भगवान श्री राम ने व्रत को पूर्ण करने के बाद लंका पर आक्रमण कर रावण का वध किया था। तभी से नवरात्रि व्रत को कार्य सिद्धि के लिए भी जाना जाता है। नवरात्रि में अनेक प्रकार का अनुष्ठान होता है। नवरात्रि में हर व्यक्ति अपने अपने विधि विधान से माता को खुश करने के लिए पूजा अर्चना करता है। जिसकी भी मनोरथ पूरी होती है उनको माता धन, वैभव, सुख, अपार शांति प्रदान करती है। इसलिए एक बार प्रेम से बोलिए, शेरा वाली माता की जय। तो भक्तगण, ये थी नवरात्रि से जुड़ी मेरी प्रस्तुति। आपको कैसी लगी? अच्छी लगी तो इसे लाइक करें, शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। जय माता दी।